हेलो फ्रेंट्स आप सबका मेरे चैनल पर स्वागत है तो आज हम आपके लिए लाए हैं आट बेसिक हैंडवर्क डीजाइन फॉर बेगनर जो कि अभी हैंडवर्क सीख रहे हैं तो वीडियो का लंबा ना करके वीडियो को स्टार्ट करते उससे पहला अगर आपने मेरे चैन से लेकर उपर तक खीचना है सुई को और यह इतना इसी है जो कि आप वीडियो पर देख सकते हो पर यह स्टीर यूज होता है ड्रेस फ्रॉक जिसमें भी आप गले की डिजाइन भी बना सकते हो क्योंकि यह ट्रैडिशनल लुक्स देटा है क्योंकि बना सकते हैं तो फ्रेंज हमारा दूसरा है अपर क्रॉस स्टीच यह उपर के तरफ से क्रॉस रहता है और इसको स्टीच किया जाता है यह आप किसी पर भी इस्तमाल कर सकते हो यह बहुत अच्छा लुक्स देखता है तो फ्रेंज आप मुझे कमेंट करके भी बदा सकते हैं कि आपको कौन सा वीडियो देखना है तो फ्रेंज हमारी तीसरी स्टीच है चेंग स्टीच यह स्टीच बहुत ही इजी है और यह चेंग के जैसे दिखती है यह स्टीच यूज होता है फ्रॉक के फ्रेल में और शोल्डर में ख्रॉक बहुत है तो फ्रेंस हमारी फोर्थ स्टीच है जिग-जग स्टीच जो कि जिग-जग दिखती है ये स्टीच आप किदर भी इस्तमाल कर सकते हो कि एक ट्रेंडिशनल लुक देता है कि एक ट्रेंडिशनल लुक देता है तो फ्रेंस हमारी फिफ्ट स्टीच है फ्रेंस स्टीच ये स्टीच जैसे दिखते हैं और ये स्टीच इस्तमाल में होती है ये फ्लावर को अंडर से फिल करने के लिए तो फ्रेंस हमारी स्टीच है जिजग लिव स्टीच ये लिव बनाने के लिए स्टीच होती है और ये इजी मैथड है स्टीच करने के लिए ये लिए ये लिए कर दो कर दो दो है कि अ आया कि आया है स्टीच है क्रिस क्रॉस लेव स्टीच यह स्टीच लिवस के लिए इस्तमाल होती है यह दुसरा मैठर है तो यह भी इस्तमाल लिवस के लिए होती है कि अधर आधर के स्टीच इस प्रेंग रोज स्टीच यह स्टीच जैसे दिखती है यह रोज बनाने के लिए काम आती है कि अधर को यह रोज स्टीच यह स्टीच के लिए रोज स्टीच यह स्टीच के लिए है झाल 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 तो फ्रेंज आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? कमेट बॉक्स में जरूर बता है और लाइक और शेर करें करेंज बॉक्स में जरूर झाल